दोस्तों, मैं आज आपको एक बेस्ट माइक लीड बनाकर दिखाऊंगा जो ना ही कोई शोर करेगी और सिटी को कंट्रोल करने के लिए मिक्सर का अच्छा सपोर्ट करेगी, जिसके लिए आपको मार्केट से ओरिजिनल XLR केबल का टुकड़ा लाना होगा और साथ में यह दो original male female XLR connector लाना होगा। और दोस्तों, साथ में पांच रुपए की तीन नंबर पैकिंग स्लिप ले लेना जो कनेक्शन करते समय काम आएगी। दोस्तों, यह हमारी original pure copper mic lead है, जिसे हम कट्टर की सहायता से दोनों छोड़ के तार निकाल लेते हैं। अब इस तरह जालीनुमा तार को और बीच के रेड और व्हाइट वायर को इस तरह अलग कर लेते हैं। तो दोस्तों, हम इस तरह दोनों छोड़ के सभी वायर को अलग-अलग कर लेते हैं, जिससे कनेक्शन करने में आसानी हो। तो दोस्तों, हम मिक्सर के अनुसार माइक लीड बनाएंगे, जिसके लिए मिक्सर और एम्पलीफायर साउंड सिस्टम को चालू कर लेंगे और वॉल्यूम स्लाइडों को बढ़ा लेंगे। दोस्तों, इन सभी वायर के कलर का ध्यान देना कि किस नंबर में कौन सा तार लगेगा, जिसके लिए आपको फुल मेटल का स्क्रू ड्राइवर या कोई पिन ले लेना है और इस तरह दो नंबर में डालना है। तो इस तरह फुल ऑडियो पिकअप साउंड में देखने को मिलता है, इसलिए हम नंबर दो में इस रेड वायर को लगाएंगे और नंबर तीन पर हमें थोड़ा कम पिकअप देखने को मिलता है, इसलिए तीन नंबर में नेगेटिव व्हाइट वायर को लगाएंगे। अब दोस्तों, एक नंबर की पिन में ना तो कोई ऑडियो आता है ना कोई पिकअप, इसलिए वन नंबर पॉइंट में हम ग्राउंड वायर जो जालीनुमा होता है उसे लगाएंगे। तो चलिए अब कनेक्शन करना शुरू करते हैं। इस कपड़े वाले वायर को दोनों साइड से इस तरह काट देते हैं। अब दोस्तों, इस तरह लीड के दोनों छोर से ऑडियो पिकअप वाले तार को जालीनुमा तार को छोटा कर लेते हैं और कट्टर की सहायता से सभी के तार निकाल लेते हैं। आप सभी तार में एक एक करके सोल्डिंग कर लेते हैं, जिससे सॉकेट लगाने में आसानी हो। इस तरह हमने सोल्डरिंग कर ली है। अब सॉकेट लगाते हैं। दोस्तों, यह दोनों हमारी मेल फीमेल XLR सॉकेट है, जिसके केप को लीड में इस तरह डाल लेते हैं। अब कनेक्टर के कनेक्शन करते हैं। इसमें आपको सभी पिनों पर नंबर डले हुए दिख रहे होंगे। कनेक्शन सोल्ड करने से पहले हम सॉकेट के सभी पॉइंटों पर हार्ड पेस्ट लगाकर सोल्डिंग लगा देंगे, जिससे मजबूती से तार जुड़ जाए। चलिए अब कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन करते समय सभी पिन नंबर का जरूर ध्यान देना। अब हम जालीनुमा तार को नंबर एक और ग्राउंड के साथ इस तरह सोल्ड कर देते हैं।
अब जो हमने तीन नंबर स्लिप ली थी उसके छोटे छोटे टुकड़े इस तरह कर लेते हैं और ऑडियो पिकअप वाले दोनों तार पर डाल देते हैं। अब दो नंबर में रेड वायर को और तीन नंबर में व्हाइट वायर को सोल्ड कर देते हैं। फिर वायर क्लिपर को इस तरह लीड में लगाकर कैप बंद कर देते हैं। इस तरह मजबूती से हम कनेक्टर को लगा लेते हैं। अब दूसरे छोर का कनेक्टर लगाते हैं। इसमें भी पहले तरह सभी पॉइंट पर पेस्टिंग करके सोल्डिंग करते हैं। इस सॉकेट में भी सभी पिन पर नंबर डला होता है, जिसमें हम उसी कनेक्टर के जैसे इसमें भी एक नंबर और ग्राउंड में जालीनुमा तार को सोल्ड करते हैं और फिर स्लिप डालकर दो नंबर में रेड वायर और तीन नंबर में व्हाइट वायर को सोल्ड कर देते हैं और वायर क्लिपर लगाकर कैप को बंद कर देते हैं। अब मिक्सर में लीड को लगाकर टेस्ट कर लेते हैं।
Hello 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 hello
तो दोस्तों, हमारी XLR lead बराबर काम कर रही है। इसी तरह की और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर देना। धन्यवाद।